Dear students, welcome in RSK Maths Monitor. Chapter हमारा third, playing with number, exercise 3.5 का सम नंबर फिफ्थ करेंगे आज हम। Write the smallest five digit. हमने स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट राइट करनी है, जैसे वन टू थ्री फोर और five. One two three four five digit की सबसे स्मॉलेस्ट डिजिट हमारे पास यही होगी, क्योंकि जीरो जीरो से हमारे पास स्मॉलेस्ट डिजिट बनती है, नाइन नाइन से हमारे पास बिगेस्ट डिजिट बनती है। And express it in the terms of its prime factor. इसके प्राइम फैक्टर हमने करने हैं। प्राइम फैक्टर होता है कि टू टाइप से करते हैं हम, या तो फैक्टर मेथड से या फिर ट्री मेथड से। इसको हमने इस एक्सरसाइज में ट्री मेथड से करेंगे। सबसे पहले हम चेक करेंगे किससे डिवाइड होता है। लास्ट में जीरो है तो ये आपका टू से डिवाइड होगा। टू से डिवाइड करने के बाद हमारा सेकंड रिजल्ट क्या आएगा, क्वोशेंट, उसको हम यहाँ पे राइट करते हैं। टू फाइव ज़ा टेन, one two three, one two three, zero as it is. फिर भी हमारा ये टू पे जाता है, या फाइव से डिवाइड कर सकते हो। फाइव से डिवाइड करेंगे इसको। फाइव से डिवाइड करने के बाद हमारे पास जो ट्री की ब्रांच क्या निकलेगी, फाइव वन जा फाइव, वन टू थ्री, one two three. फिर आप टू से डिवाइड कर सकते हो, जितना आपको इजी लगे उसी हिसाब से आप ब्रांच बना सकते हो इसकी। टू फाइव ज़ा टेन और वन टू जीरो हमारे पास। फिर इसको फाइव से डिवाइड कर सकते हो आप। फाइव से डिवाइड करने के बाद फाइव वन जा फाइव और टू जीरो आपके पास। आपकी ब्रांच में हंड्रेड है, हंड्रेड से फिर आपके पास ब्रांच निकलेगी। टू से डिवाइड करोगे, टू फाइव ज़ा टेन। डिवाइड करने के बाद जो क्वोशेंट है वो हम दूसरी साइड राइट करते हैं। एक नंबर हम अपनी चॉइस से चूज करते हैं कि किससे डिवाइड करेंगे, उसके बाद जो क्वोशेंट आएगा हम सेकंड दूसरी साइड राइट करते हैं। अब इसको फाइव से डिवाइड कर सकते हो, फाइव वन जा फाइव और जीरो हमारे पास। फिर हमारे पास टू से डिवाइड कर सकते हो, टू से डिवाइड करने पर हमारे पास क्या आया, फाइव। हमने तब तक डिवाइड करना है जब तक हमारे पास जो लास्ट, जो ब्रांच की जो लास्ट जो सिरा है वो हमारे पास कोई प्राइम नंबर नहीं आता। ये प्राइम नंबर, प्राइम नंबर, तो हमारे पास ये सभी के सभी प्राइम नंबर हैं। आप देखो हम इसके प्राइम फैक्टर राइट करेंगे। प्राइम फैक्टर ऑफ हमारे पास ये टेन थाउजेंड था, ओके, क्योंकि फाइव डिजिट में टेन थाउजेंड बनता है। आप देखो टू कितनी बार, one two three four, one two three four, और फाइव कितने time, one two three four, one two three four. इस तरह से हमारे पास ये हमारा आंसर होगा। इसको हम दोबारा से मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हैं। फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, तो ये हमारे पास फोर आपकी जीरोज में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये आपके प्राइम फैक्टर हैं इस तरह से। आप क्वेश्चन नंबर सिक्स पार्ट करेंगे।
नेक्स्ट हमारा six question, find all prime factor of, हमारे पास डिजिट गिवन है, इसके हमने सभी के सभी प्राइम फैक्टर फाइंड आउट करने and arrange them in the ascending order. सबसे पहले हम इसके प्राइम फैक्टर करेंगे, हमारा सॉल्यूशन होगा प्राइम फैक्टर करेंगे। हम दोनों तरीके से कर सकते हैं, ऐसे भी डिवीजन मेथड से भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास कंडीशन नहीं दी है कि हम किससे, इससे पहले सबसे पहले हम देखो लास्ट डिजिट नाइन है, नाइन थ्री के टेबल में आता है या सेवन के टेबल में आता है। अब नाइन से थ्री से डिवाइड करने के लिए हम चेक करेंगे, थ्री से जो डिविजिबिलिटी चेक हमने की थी थ्री पॉइंट थ्री में चेक कर सकते हैं sum of the digit nine और टू हमारे पास इलेवन, एटीन और नाइनटीन, तो ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा। फिर हमारे पास सेवन से चेक करेंगे, सेवन टू जा फोर्टीन, थ्री बचेंगे, टू उतारोगे हमारे पास सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फिर हमारे पास थर्टी टू बचेंगे, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फिर हमारे पास फोर बचेंगे, फिर नाइन जा सेवन, सेवन जा फोर्टी नाइन। अब ये आपकी डिजिट डिवाइड होती है, लास्ट डिजिट सेवन है तो थर्टीन टेबल में सेवन आता है, तो थर्टीन से डिवाइड करेंगे, थर्टीन वन जा थर्टीन, फिर हमारे पास कितने बचेंगे वन और वन, सेवन उतारोगे वन सेवनटीन, थर्टीन नाइन जा वन सेवनटीन। फिर आप नाइन से डिवाइड करोगे, नाइनटीन से डिवाइड करोगे, nineteen is a prime number, तो ये सभी के सभी यहाँ पे जिससे डिवाइड करेंगे हम प्राइम नंबर से ही करेंगे, या इसको हम ट्री मेथड से भी कर सकते थे। सेवनटीन ट्वेंटी नाइन को सबसे पहले हम सेवन से डिवाइड करेंगे, सेवन से डिवाइड करने पर जो डिजिट आती है थर्टीन, यहाँ पे राइट टू हंड्रेड फोर्टी सेवन जो हमारे पास डिजिट आई थी टू हंड्रेड फोर्टी सेवन। फिर हमने थर्टीन से डिवाइड करेंगे, थर्टीन से डिवाइड करने पर जो क्वेश्चन आया था हमारे पास नाइनटीन, इस तरह से हमारे पास इसको भी इस मेथड से भी कर सकते हैं। अब हमारे पास ये हमारे प्राइम फैक्टर आ गए। फिर सेकंड पार्ट था arrange them in the ascending order, इनको अरेंज करना है हमने असेंडिंग ऑर्डर में। असेंडिंग ऑर्डर में जैसे हमारे पास सबसे पहले सेवन, फिर थर्टीन और फिर नाइनटीन, इसको हमने असेंडिंग या बढ़ते हुए क्रम में हमने अरेंज कर दिया। फिर उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है नाउ स्टेट द रिलेशन, हमने रिलेशन स्टेट करना है between the two consecutive factor, जो दो लगातार फैक्टर है उनके बीच में क्या रिलेशन है। देखो थर्टीन में से आप सेवन माइनस करोगे सिक्स, फिर आप नाइनटीन में से ये दोनों कॉन्जुकेटिव है, कॉन्जुकेटिव का मतलब होता है लगातार, तो यहाँ से नाइनटीन थर्टीन माइनस करोगे तब भी हमारा रिजल्ट सिक्स। तो हमारे पास रिलेशन है कि डिफरेंस is, जो डिफरेंस इज सिक्स, जो कंजुकेटिव जो डिफरेंस है हमारे पास क्या है सिक्स है। तो this is question number six.
नेक्स्ट हमारा question number 7, the product of three consecutive, तीन लगातार नंबर्स की कंजुकेटिव, जैसे हमारे पास 1 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3, इनकी मल्टीपल क्या होगी, 2 3 जा 6, 6 1 जा 6। कंजुकेटिव, अब हमारे पास 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 4, इनकी मल्टीपल करके चेक करेंगे, 2 3 जा 6, 6 4 जा 24। फिर हम नेक्स्ट 3 मल्टीप्लाई 4 मल्टीप्लाई 5, 3 4 जा 12 और 12 5 जा 60। अब इसने कहा कि the product of 3 consecutive number की इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 6, हमेशा 6 से डिवाइड होगी। यस, ये भी 6 से डिवाइड होती है, ये भी 6 से डिवाइड होती है, 6 से डिवाइड होती है। This statement with the help of example, example की हेल्प से हमने शो करके दिखाना है कि हमारे पास ये ट्रू है। यस, दिस इज ट्रू, हमारे पास ये ट्रू है कि the product of consecutive numbers की is always divisible by 6, हमेशा 3 6 से डिविजिबल हो। क्यों? इसका रीजन है कि देखो इनकी मल्टीप्लाई 6 है, 2 3 जा 6, ये 6, यहाँ भी 2 3 जा 6, यहाँ पे 3 और यहाँ पे देखो ये 2 मल्टीप्लाई 2 होता है, 2 2 जा 4 होता है, तो यहाँ भी 2 3 जा 6, इन सबके मल्टीपल में 6 आ रहा है। जैसे हमारे पास 9 मल्टीप्लाई 10 मल्टीप्लाई 11, अब इसको 9 9 11 9 जा 99 और 999। अब इसको आप 6 से डिवाइड करके चेक करो, 6 1 जा 6 हमारे पास 3 9 6 6 जा 36, 3 हमारे पास रिमाइंडर 0 6 5 जा 30, यानी इसको भी इसने कम्प्लीटली डिवाइड किया। हमारे पास रीजन है कि देखो यहाँ पे 3 के दो फैक्टर, 9 के दो फैक्टर करेंगे, 3 3 जा 9, और 5 को 2 पार्ट्स, 10 को 2 पार्ट्स में ब्रेक करेंगे, 2 5 जा 10, तो इसमें भी 3 2 जा 6, हमारे पास 6 का मल्टीपल आता है। इसीलिए अगर हम 3 कंजुकेटिव नंबर की मल्टीप्लाई कहीं से भी उठाकर कंजुकेटिव नंबर उठाएंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो उनका रिजल्ट 6 से डिविजिबल होगा। Yes, this is true. This is question number 7। तो dear students, if you like our video then subscribe the channel. Thank you, have a nice day.